सो हे वोट सब गाईस कैसा आप सभी लोग सो आज किसी वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूँ वन प्लस 980 डिवाइस के बारे में और इसके ओक्सिजन OS 12.1 बेस्ट ओन एंड़ो 12 के ओफीशल अपटेट के बारे में और इनके बग्स के बारे में अगर आप लोग यहाँ पर जाना चाते हों वन प्लस के आप 980 डिवाइस के अंदर आप लोगों को हैं आपर कौन कोन सी प पर कौन कौन से देखने को मिलते हैं तो आप लोग चैनल पर जाके मेरी वो वीडियो है ना उसको भी आपर वोज कर सकते हो लेकिन पहले आपर बात कर लिते हैं कौन कौन से प्रोब्लम है ना वह आप लोग को आपर देखने को आपर मिल सकते हैं इस अपटेट के अंदर तो यहाँ पर यह जो अप्टेट रना वो रिलीज होना स्टार्ट हो गया था फोर से फ़ाइफ डेज पहले और अप्टेट रना वहाँ पर लगबग सबी यूजर है उनके लिए आपर रोल आउट रना स्टार्ट हो चुका है और अगर आपके डिवाइस के अदर अप्टेट रना वो शो नहीं कर रहा है तो मैं आप लोगों को बोलूँगा आप लोगों को वन वीक का वेट कर लेना है वन वीक के अंदर अप्टेट रना वो सब भी यूजर है उनके लिए आप रोल आटो ना स्टार्ट हो जाएगा क्योंकि अप्टेट हमेशा की तरह बेचेज के अंदर याप रिलीज होता है अब गईस बात कर लिते हैं अगर आप लोगों ने आपर वीडियो को अभी तक में आप लाइक नहीं किया है तो वीडियो को आपको अभी लाइक कर देना है और चेनल पर अगर आप लोग यापर पहली बार विजिट कर रहो तो इसको आपको सब्सक्राइब कर लेना है साथ बेल आकन को ओल पर प्रेस कर लेना ताकि फ्यूटर में जैसे अप्टेट हैना वो यापर रिलीज होंगे और सेक्रूटी पेस लेवल के वो सबसे पहले यहीं पर देखने को मिल जाएगी अब हम लोग फटा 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 यापर बात कर लेते हैं इस अप्टेट के अंदर आप लोग को आपर फीचर हैना वो यापर कौन-कौन से देखने को मिलते हैं इसके बारे में तो मैंने आपको बता ही दिया है बात कर लेते हैं आप लोगों को आपर कौन-कौन से प्रोब्लम हैना वो यापर देखने को मिल सकती है इस अप्टेट के अंदर सो बहुत सारी यूजर ने अपना डिवाइस देना उसको यहाँ पर Oxygen OS 12.1 based on Android 12 के official update के अंदर यहाँ पर install कर लिया है और उनके जो review है ना वो मैं आपको mix करके बता रहा हूँ कि आपको कौन कौन से problem है ना वो यहाँ पर मिल सकती है सबसे पहले यहाँ पर बात कर लिते हैं UI है ना वो आपको यहाँ पर smooth मिलती है या फिर थोड़ी आप लोगों को लेगी UI है ना वो यहाँ पर देखने को मिलती है so guys यहाँ पर आप लोगों को जितने भी जो option देखने को मिलती है ना उनके अंदर smoothness है वो आप लोगों को यापर ज़्यादा देखने को मिलती है आपको किसी भी तरगी की जो problem है ना वो आप लोगों यापर नहीं मिलेगी screen है वो एकदम अच्छी तरगी से आपर work कर रही है वही मैं आप लोगों से बात करूँ overall पूरा phone है ना वो यापर किस तरगी का यापर perform कर रहे है मतलब कि यापर आप लोगों का जो ape driver है control center है वो यापर lake तो नहीं कर रहे है तो ऐसा नहीं है जो ape driver है वो भी एकदम अच्छी तरगी से work कर रहे है और जो मारा control center है ना वो भी एकदम smoothly work कर रहे है उसके अंदर आपको किसी भी तरगी कि जो problem है ना वो यापर देखने को नहीं मिलती है और गईज मैं आप लोगों से बात करूँ second change के बारे में वो है gaming performance क्योंकि यापर 1 प्लस 9 आर्टी जो device है ना अगर आप लोगों ने आपर purchase किया है तो एक point आप लोगों ने ये सोच के भी आपर purchase किया होगा कि इस device के अंदर आप लोगों जो यापर gaming performance देखने को मिलेगा ना वो एकदम smooth देखने को मिलेगा इसके अंदर आप लोगों एप्यस है ना वो यहाँ पर ज़्यादा देखने को मिलेगे FPS drop की जो problem है ना वो यहाँ पर नहीं मिलेगी तो यहाँ पर जो gaming performance है वो आप लोगों को normal ही देखने को मिलता है मतलब कि जैसा आप लोगों को यहाँ पर Oxygen OS 11.1 का update है उसके अंदर देखने को मिलता था सेम उसी तरके का आप लोगों यहाँ पर जो gaming performance है ना वो यहाँ पर इस update के अंदर भी देखने को मिलता है और अब मैं आप लोगों से बात के लेता हूँ gaming performance तो अच्छा है यहाँ पर देखने को मिलता है लेकिन यहाँ पर बीच के जो beta update है ना वहाँ पर आयते उनके अंदर gaming performance है वो एकदम से खराब हो गया था मतलब कि अगर आप लोगों ने beta update ना उसका पर use किया होगा तो आप लोगों को ये बात ना वहाँ पर अच्छे से पता होगी कि जो beta update ना उसके अंदर आप लोगों आपर कितनी सारी problem है ना वहाँ पर होगी लेकिन आपर ये official update है इसके अंदर आपको इस तरगे की किसी भी तरगे की जो problem है ना वहाँ आप पर देखने को नहीं मिलती है अब दोस्तों बात कर लेते हैं कुछ और changes के बार में जो कि आप लोगों को आपर इस update के अंदर देखने को मिलते है वो है charging time तो पहले आ electricity अच्छी तरगे से work कर रही है तो आपका जो device है ना वहाँ पर 34-35 मिनट तक आपर चार्ज हो जाता था तो उसी तरगे के आप लोगों है आपर जो same time है ना वहाँ आपर इस update के अंदर भी देखने को मिलते है तो हाँ दोस्तों ये जो update है इसके अंदर भी आपको charging time है व पर आपका phone है ना वहाँ पर charge होता है और अब मैं आप लोगों से बात कर लेता हूँ चार्ज तो अच्छे से हो जाता है लेकिन चार्ज होने के बाद में चलता कितना है तो phone है ना वो पहले आपका जो device है वहाँ आपर battery backup है वो normal देता था oxygen OS 11.1 के update के अंदर लेकिन जैसे oxygen OS 12.1 based on Android 12 का beta update है उसको आप लोगों ने अपने device के अंदर install किया तब से आप लोगों को problem है वहाँ आपर देखने को मिल रही थी कि battery है वहाँ आप जल्दी से drain होती है और उसके अंदर आप लोगों को problem है वहाँ आपर देखने को मिलती है लेकिन इस update के अंदर ऐसा बिलक मिलता है और बेटरी बेक अपना वह आप यहाँ पर one plus 980 बहुत ही अच्छा है यहाँ पर provide करा देता है और अब मैं आप लोगों से बात कर लेता हूं और और update है वह आपको कैसा देखने को मिलता है इसके अंदर आप लोगों को आपर update है वहाँ आपर करना ची या फिर नह इसको install कर लेना ची अगर आपके device के अंदर oxygen OS 12.1 का data update है वहाँ आपर install है और कुछ लोगों के यहाँ पर यह bit out है कि अगर हम लोगों ने oxygen OS 12.1 का update है उसको आपर install कर लिया था beta update तो क्या हम लोगों को फिर से roll वे करना पड़ेगा बाद में oxygen OS 12.1 का stable update है यह फिर जैसा हम अगर आप लोगों ने आपर oxygen OS 12.1 का beta update है वहाँ अपर install करके रखा है तो कोई डरने की बात में भी डाइरेक्ट आपके लिए जो यहाँ पर official stable update है वहाँ आपर one plus की और से यहाँ पर release करा दिया जाएगा और जैसे यह जो update है वहाँ आपर fully roll out हो जाएगा सभी user के लिए roll कर दूँगा और recently मैंने आपर oxygen OS 13 based on endo 13 के जो वीडियो आपर बनाई है तो अगर आप लोगों आपर oxygen OS 13 update के बारे में जाना है तो इसका link करना वह मैं आपको उपर i button पर बता दूँगा तो आप लोग मेरी वो वीडियो आना उसको आपर देख तो और guys अगर आप लोगों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं क्या है तो इसको आपको सब्सक्राइब कर लेना है साथ बेल आइकन को ओल्पर प्रेस कर लेना अगर आप लोगों ने टेलीग्राम चैनल है इसको आपको जोइन कर लेना है इसका link में आपको नीचे description प्रवाइड करा दूँगा और अगर आप लोगों को कमाल के wallpaper है वह आपको download और set करना पसंद है तो आपको सहेज wallpaper का टेलिग्राम चैनल है इसको join कर लेना है यहाँ पर आपको approach 5000 member है ना वह आपको active देखने को मिलते है तो wallpaper की जो quality है ना वह भी आपको बहुत ही कमाल की देखने को मिलती है आप लोग देख तो यह जो wallpaper है ना वो कितनी अच्छी तरगे से आपर set हो चुका है इस device के दें तो इस तरगे का जो wallpaper है वो आप लोग आपर download कर सकतो simply आपको यहाँ पर search करना है सहेज wallpaper तो guys मैं मिलता है आपको नेक्षोड में तब तक लिए जे हिंद वन दे मातरम